हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। इस वीडियो में देखेंगे jcert class5 का mid term assignment. देखिए सत्र 2020-2021 है और पूर्णांक 80 का है, चार सब्जेक्ट है इसीलिए पूर्णांक 80 है। तो चलिए हम लोग देखते हैं, पहले हिंदी का देखेंगे और इंग्लिश का। ये वीडियो part-1 है, ओके, ये part-1 है, part-2 मैं जल्द अपलोड कर दूंगा, आज ही अपलोड करूंगा इस वीडियो के, इस वीडियो अपलोड करने के तुरंत 2 घंटे बाद। तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको part-2 का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फिर चलिए हम लोग देखते हैं हिंदी, ओके, मैथ और ये जो साइंस है पर्यावरण अध्ययन, ये हम लोग part-2 में करेंगे। पहला देखिए हिंदी, पहला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पवन का समानार्थी शब्द नहीं है? तो देखिए कौन सा पवन का समानार्थी शब्द नहीं है, मतलब कौन सा शब्द यहाँ पर लिखा हुआ है जिसका मतलब पवन नहीं होता है। तो चलिए देखिए, पहला ऑप्शन है समीर, दूसरा ऑप्शन है अनिल, तीसरा ऑप्शन है मारुत और चौथा ऑप्शन है अनल। तो यहाँ पर देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनल। ओके, समीर मतलब भी, अ, हवा होता है, पवन होता है, अनिल मतलब भी और मारुति मतलब भी, लेकिन यहाँ पर अनल, अनल मतलब हवा नहीं होता है, पवन नहीं होता है। फिर देखिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन, किसकी उंगलियां तवे में जल जाती थी? तो देखिए किसकी उंगलियां तवे में जल जाती थी, पहला ऑप्शन है अमीना, दूसरा मोहसिन, तीसरा हामिद और चौथा नूरे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला अमीना, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए थ्री नंबर, थ्री नंबर का क्वेश्चन है, खाली स्थानों को उचित शब्दों से भरिए। एक हमारा खाली स्थान हम सब, और नीचे देखिए रहते नीचे एक खाली स्थान के। तो चलिए यहाँ पर हम लोग भरते हैं। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा एक हमारा माली हम सब रहते नीचे एक गगन के। ओके, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए जो खाली स्थान है वहां पर आपको भरना है माली और नीचे के खाली स्थान में आपको भरना है गगन। उसके बाद देखिए next number, next number four number, four number का क्वेश्चन है, दो राष्ट्रीय त्योहारों के नाम लिखें। दो राष्ट्रीय त्यौहार जिसको पूरे देश में मनाया जाता है, जिसमें जाति पाति का कोई लेना देना नहीं है। तो चलिए हम लोग लिखते हैं। देखिए 4 नंबर का आंसर हो जाएगा पहला स्वतंत्रता दिवस, जिसको हम लोग 15 अगस्त भी कहते हैं या फिर 15 अगस्त के दिन मनाया जाता है। दूसरा गणतंत्र दिवस, जिसको 26 जनवरी के दिन मनाया जाता है। तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ेंगे नेक्स्ट 5 नंबर की ओर। 5 नंबर का क्वेश्चन है, हामिद ने चिमटा को कितने में खरीदा? ओके, हामिद ने चिमटा को कितने में खरीदा? तो चलिए इसका आंसर लिखते हैं।
इसका आंसर हो जाएगा हामिद ने चिमटा को तीन पैसे में खरीदा। क्लियर है, हामिद ने चिमटा को तीन पैसे में खरीदा। तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ेंगे सिक्स नंबर की ओर। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, बच्चों द्वारा खरीदे गए विभिन्न खिलौनों की आपसी लड़ाई में किसकी विजय हुई? तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं कि किसका खिलौना जीत गया। देखिए हामिद के जो दोस्तों ने खिलौना खरीदा था सारे के खिलौने टूट गए थे। ओके, कुछ देर बाद घर आने के बाद टूट गए हैं, लेकिन हामिद का जो चिमटा वो खरीदा था वह नहीं, नहीं टूटा था। तो इसका आंसर लिखिएगा आप, बच्चे द्वारा खरीदे गए विभिन्न खिलौनों की आपसी लड़ाई में हामिद की चिमटा विजयी हुई। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ते हैं अब सेवन नंबर की ओर। सेवन नंबर का क्वेश्चन है, हम सब सुमन एक उपवन के में, ये कविता का नाम है हम सब सुमन एक उपवन के में सुमन और उपवन किसे कहा गया है? तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं कि सुमन और उपवन किसे कहा गया है। देखिए सेवन नंबर का आंसर, हम सब सुमन एक उपवन के में भारतीयों को सुमन तथा भारत देश को उपवन कहा गया है। ओके, इसे नोट कर लीजिए। देखिए हम सब सुमन एक उपवन के, ये कविता का नाम है। इस कविता में सुमन हम सभी भारतवासियों को कहा गया है और उपवन भारत को कहा गया है। ओके, भारत को कहा गया है। जैसे एक उपवन में विभिन्न प्रकार के फूल खिलते हैं, कोई छोटा होता है, कोई बड़ा होता है, कोई लाल होता है, कोई पीला होता है। उसी तरीके से भारत देश, क्लियर, भारत देश में बहुत तरह के लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और अनेक जाति, अनेक भाषा, अनेक सभ्यता वाले रहते हैं, लेकिन सब मिलकर एक भारत बनाते हैं। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अब नेक्स्ट एट नंबर की ओर। एट नंबर का क्वेश्चन देखिए, मेले में हामिद ने क्या सोचकर चिमटा खरीदा? मेले में हामिद ने क्या सोचकर चिमटा खरीदा? तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। इसका आंसर देखिए, एट नंबर का आंसर, आमीन की उंगलियां तवे से जल जाती थी, यही सोचकर हामिद ने चिमटा खरीदा ताकि अमीना का हाथ तवे में ना जले। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद में बढ़ेंगे नेक्स्ट नंबर की ओर। नेक्स्ट नंबर देखिए, नाइन नंबर। नाइन नंबर का क्वेश्चन है, अपने अनुभव के आधार पर आपके द्वारा मनाए गए किसी त्यौहार पर दस पंक्तियां लिखिए। तो चलिए हम लोग कोई भी एक त्यौहार पर लिख सकते हैं। आप चाहे तो अपने अपना भी आंसर दे सकते हैं, कोई भी त्यौहार हो, ईद हो या फिर होली हो, दिवाली हो, क्रिसमस हो, अपने शब्दों में लिख सकते हैं। यहाँ पर मैं होली का जिक्र करूंगा। ओके, तो होली के बारे में दस लाइन चलिए हम लोग लिखते हैं।
तो देखिए होली, पहला नंबर देखिए दस लाइन लिखना है हम लोग, दस लाइन ऐसे स्टेप बाय स्टेप लिखेंगे, वन टू थ्री फोर करके। देखिए पहला, होली का त्यौहार हिंदू धर्म में मनाया जाता है। दूसरा देखिए, होली के दिन रंगों से, पिचकारियों से, गुलाल अबीर आदि के साथ खेला जाता है। तीसरा देखिए, होली का दिन अच्छाई की बुराई पर जीत का प्रतीक है। फिर देखिए फोर नंबर, होली प्रत्येक वर्ष फाल्गुन मास में मनाया जाने वाला त्यौहार है। फिर देखिए फाइव नंबर, होली से एक दिन पहले होलिका मनाई जाती है। ओके, होलिका मनाई जाती है, या फिर आप लिख सकते हैं होलिका दहन मनाई जाती है, होलिका भी चलेगा। फिर चलिए हम लोग बढ़ते हैं अब सिक्स की ओर। अगला देखिए सिक्स, हाँ सिक्स लाइन, छठा लाइन है, होली का त्यौहार प्राचीन काल की प्रथा पर आधारित है। फिर देखिए सेवेंथ लाइन, होली की कहानी हिरण्यकश्यप, प्रहलाद और श्री विष्णु जी पर आधारित है। फिर देखिए एट, होली के त्यौहार पर मीठे मीठे पकवान बनाए जाता है। फिर देखिए नाइन नंबर, होली के दिन सभी कार्य स्थल, संस्थान और अन्य सभी प्रकार के कामकाज का अवकाश कर दिया जाता है। फिर देखिए लास्ट लाइन, होली का त्यौहार एकता और समानता का त्यौहार है। ओके, होली का त्यौहार एकता और समानता का त्यौहार है, तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग देखेंगे नेक्स्ट नंबर। नेक्स्ट नंबर देखिए टेन नंबर। टेन नंबर का क्वेश्चन है, मेले के बारे में एक अनुच्छेद लिखिए। ओके, मेले के बारे में एक अनुच्छेद लिखना है, छोटा सा लिखना है, फाइव मार्क्स का है, लेकिन थोड़ा सा लिखना पड़ेगा, ज़्यादा ही लिखना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग इसको लिखते हैं। देखिए आपको यहाँ से स्टार्ट करना है, ओके, शुरू से स्टार्ट करना है। उसके बाद देखिए आपको लिखना है, भारत को त्योहारों एवं पर्वों का देश माना जाता है। इन उत्सवों की रौनक को मेले और बढ़ा देते हैं। भारतीय समाज में मेलों का बड़ा महत्व है। यही वजह है कि यहाँ हर समय कहीं ना कहीं मेलों का आयोजन अवश्य ही होता है। मेले कई प्रकार के होते हैं, जिनमें कुछ धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक एवं वाणिज्यिक महत्व के होते हैं। फिर नीचे देखिए, इन मेला आयोजनों द्वारा अलग-अलग स्थानों से लोग आकर मिलते हैं, जिससे आपसी मेल मिलाप तथा भाईचारा भी बढ़ता है। कुंभ तथा पुष्कर जैसे धार्मिक मेले सभी धर्मों में सद्भाव को बढ़ाते हैं। फिर आगे देखिए, बाल मेले, पुस्तक मेले तथा पशु मेलों का आयोजन भी मनोरंजन और लोगों के जीवन में उत्साह को बढ़ाने वाले होते हैं। भारत में कोटा का दशहरा मेला काफ़ी लोकप्रिय है, जिन्हें देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं।
इससे पर्यटन को भी बढ़ावा मिलता है। व्यापारियों के लिए मेले आमदनी का स्रोत होते हैं। दूर दूर से आने वाले लोग खरीदारी करते हैं, जिनसे उनकी रोजी रोटी भी चलती है। कई स्थानों पर पशुओं की खरीद फरोख्त के लिए भी पशु मेला का आयोजन किया जाता है। तो इसे नोट कर लीजिए। बेसिकली इतना ही था, इतना पूरा लिखना पड़ेगा क्योंकि फाइव मार्क्स का है। ओके, अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट नंबर की ओर। इस तरीके से हमारा हिंदी सब्जेक्ट कंप्लीट हुआ। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट इंग्लिश की ओर। तो देखिए eleven number, read these lines and answer the question that follow. यहाँ पर जो लाइन है इसको रीड करना है और उसके नीचे जो क्वेश्चन दिया हुआ है इसका आंसर देना है। तो चलिए हम लोग एक बार लाइन को पढ़ते हैं। The horse neighed and the oxen lowed, the sheeps bleat bleat come over the road, all seeming to say with a quiet delight, good little girl good night good night. तो देखिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। देखिए पहला number, who are all referred to in the third line. तो देखिए थर्ड लाइन मतलब यहाँ पर ऑल लिखा हुआ है, तो ऑल का मतलब क्या है, ऑल किसको किसको ऑल कहा गया है। ओके, तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। तो देखिए इसका answer one number, A number का answer, in third line all referred to cows, crows, okay crows कौवा, हॉर्स घोड़ा, तीसरा है ऑक्स बैल एंड सीप भेड़। तो ये सबको ऑल कहा गया है। क्लियर है, crows, horse, ox and sheep. तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए B number, who moved on the road. Road पर कौन चल रहा था। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है the sheeps bleat bleat come over the road. Okay, इसलिए इसका आंसर सीप हो जाएगा। तो चलिए इसको मैं सेंटेंस में लिखकर बताता हूँ आप लोगों को। आपको इस तरीके से लिखना है। देखिए B number, sheep moved to the road, यहाँ पर डी डी लगा दीजिएगा, मूव्ड बेटर रहेगा, M O V E D moved to the road. Okay, इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ेंगे अब नेक्स्ट सी नंबर की ओर। सी नंबर का क्वेश्चन देखिए, which words mean happy in the above line. यहाँ पर जो लाइन दिया हुआ है इसमें हैप्पी का मतलब क्या है। ओके, हैप्पी मतलब ऐसे हम लोग को पता है, हैप्पी मतलब खुशी होता है, खुश होता है। तो यहाँ पर कौन सा ऐसा वर्ड है जिसका मतलब हैप्पी होता है। तो देखिए यहाँ पर डिलाइट वर्ड दिया हुआ है। ओके, डिलाइट मतलब होता है खुशी और हैप्पी मतलब भी खुशी। तो इसका आंसर बस आपको लिखना है delight. Okay, D E L I G H T, इसे लिख लीजिए डिलाइट। इसके बाद हम बढ़ते हैं अब नेक्स्ट नंबर की ओर।
नेक्स्ट नंबर देखिए ट्वेल्व नंबर, ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन है read the extracts and answer the question that follow. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ लाइन है, एक्सट्रैक्ट्स है, इसको रीड करना है, उसके बाद नीचे का क्वेश्चन का आंसर देना है। तो चलिए इसको हम लोग एक बार पढ़ते हैं। The family ate their dinner together at night. When the old man sat at the dining table, his hands shook. He could not see the food properly. The piece rolled off his spoon into the floor. तो देखिए इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा कि फैमिली मतलब एक परिवार रात को एक साथ डिनर करने के लिए बैठे हैं और जब ओल्ड व्यक्ति, क्लियर है, ओल्ड मैन बूढ़ा व्यक्ति आया तो डिनर टेबल पर बैठा, उसका हाथ हिल रहा था, वह अच्छा से देख भी नहीं पा रहा था, क्लियर है, प्रॉपरली देख नहीं पा रहा था, उसका हाथ हिल रहा था, जिसके कारण चम्मच में एक पी मटर को निकाला तो उसका मटर गिरकर जमीन पर आ गया। तो ये है यहाँ पर इसका हिंदी मीनिंग। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। ए नंबर, ए नंबर का क्वेश्चन है where did the old man sit, old man कहाँ बैठा। ओके, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है sat at the dining table. तो चलिए इसको मैं सेंटेंस बनाकर बताता हूँ। तो देखिए आपको पहला नंबर का आंसर इस तरीके से लिखना है, the old man sat at the dining table. Okay, इतना ही आंसर है कि बूढ़ा आदमी डाइनिंग टेबल पर बैठा। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट नंबर की ओर। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है देखिए B number, which words in the above line means opposite to separately. तो देखिए सेपरेटली का ऑपोजिट वर्ड क्या है यहाँ पर, सेपरेटली मतलब होता है अलग अलग। ओके, अलग अलग, तो इसका उल्टा शब्द मतलब एक साथ, अलग अलग का उल्टा एक साथ होगा। तो यहाँ पर एक साथ का मीनिंग क्या है। ओके, तो यहाँ पर देखिए टुगेदर लिखा हुआ है, टुगेदर मतलब होता है एक साथ। देखिए फैमिली जो परिवार था एक साथ रात का भोजन करने के लिए बैठा, इसलिए यहाँ पर टुगेदर इसका आंसर हो जाएगा। बस आपको आंसर में यहाँ पर टुगेदर लिख देना है। ओके, यहाँ पर बीच में टुगेदर लिखना है, T O G E T H E R, together. अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सी नंबर की ओर। सी नंबर का क्वेश्चन है which words has a digraph sound. Digraph sound कौन सा वर्ड में है? पहला देखिए सुख में है या फिर दूसरा फ्लोर में है, और कौन में है उसको तो बताना ही है, उसके बाद जो डाई-, डाइग्राफ है उसको भी बताना है, नेम the digraph. तो देखिए डाइग्राफ साउंड वैसा साउंड को बोलते हैं जो दो लेटर मिलकर एक साउंड बनाता है। ओके, जैसे यहाँ पर देखिए सुख है। ओके, यहाँ पर आंसर हो जाएगा, आपको आंसर में इस तरीके से लिखना है। आप यहाँ पर जब आंसर लिखिएगा, वेट, यहाँ पर इस तरीके से आंसर में आपको लिखना है shook, S H double O K, okay, shook. उसके बाद नीचे सुक में एस एच, एस एच हम लोग इसको एस एच तो नहीं पढ़ते हैं, स पढ़ते हैं बस, इसलिए ये, ये हमारा डायग्राफ है। ओके, तो यहाँ पर ये आंसर हो गया, इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ते हैं अब नेक्स्ट नंबर की ओर। यहाँ पर बस देखिए सुख आंसर होगा, उसके बाद इसका डायग्राफ हो जाएगा एस एच, यहाँ पर एस एच देखिए शुरू में दिया हुआ है, एस एच हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं थर्टी नंबर की ओर। थर्टी नंबर का क्वेश्चन देखिए, complete the missing words of the poem a blind child speaks. तो देखिए एक पोयम का नाम है अ ब्लाइंड चाइल्ड स्पीक्स, वहां से कुछ लाइन यहाँ पर दिया हुआ है, फिल इन the blanks करना है। तो चलिए हम लोग ब्लैंक्स को भरते हैं। तो देखिए थर्टी नंबर का यहाँ पर जो फिल इन the blanks है यहाँ पर इस तरीके से भरना है, I use my ears and hands for eyes. Okay, यहाँ पर देखिए खाली स्थान यहाँ, यहाँ पर है, ईयर में खाली स्थान है, हैंड में है और आईज में है। फिर बी नंबर देखिए, I listen hard and gently touch. Okay, यहाँ पर देखिए यहाँ भी खाली स्थान लिसन में है, हार्ड में है एंड जेंटली में है, तो इसे भी नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट फोर्टीन नंबर की ओर। देखिए अब फोर्टीन नंबर, फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन है name the young ones. Okay, name the young ones, इसका मतलब ये हुआ कि डियर, डियर मतलब हिरन होता है, तो हिरन का बच्चा को क्या कहते हैं। फिर देखिए ऑल, ऑल मतलब उल्लू होता है, उल्लू का बच्चा को क्या कहते हैं, हॉर्स का बच्चा को क्या कहते हैं और एलिफेंट का बच्चा को क्या कहते हैं। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। तो देखिए फोर्टीन नंबर का आंसर डियर, डियर का बच्चा को फॉन बोलते हैं। उसके बाद ऑल, ऑल मतलब उल्लू का बच्चा को ओलेट बोलते हैं, क्लियर है, O W L E T owlet. फिर देखिए हॉर्स, हॉर्स का बच्चा को फॉल कहते हैं, और एक वर्ड है इसको हम लोग कॉल्ट भी बोलते हैं, C O L T, okay colt. दोनों में से एक लिखना है आपको, या तो फॉल लिखिए या तो C O L T colt लिखिए, दोनों चलेगा, दोनों में से एक लिखना है। उसके बाद देखिए एलिफेंट, एलिफेंट का, का बच्चा को हम लोग काल्फ बोलते हैं। ओके, तो इतना नोट कर लीजिए। उसके बाद हम लोग बढ़ेंगे अब नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर की ओर। फिफ्टीन नंबर के क्वेश्चन देखिए, write the rhyming words for the following. तो देखिए राइमिंग वर्ड लिखना है, क्विक का लिखना है, ऑल का लिखना है, सी का लिखना है और मे का लिखना है। राइमिंग वर्ड मतलब होता है वैसा वर्ड जो सुनने में एक जैसा सुनाई देता है। ओके, एक जैसा सुनाई देने वाला शब्द को राइमिंग वर्ड कहते हैं। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर क्वेक। क्विक का मतलब हो, इसका मतलब नहीं, इसका राइमिंग वर्ड हो जाएगा ब्रिक। क्लियर है, यहाँ पर क्विक, यहाँ पर इक आ रहा है, यहाँ पर भी इक आ रहा है, ब्रिक। देखिए ब्रिक मतलब ईट होता है। फिर देखिए सेकंड ऑल, ऑल और यहाँ पर बॉल, एक जैसा सुना रहा है ना, ऑल बॉल, तो ये ऑल का राइमिंग वर्ड हो जाएगा बॉल। फिर देखिए सी, सी मतलब देखना, तो सी का राइमिंग वर्ड बी, एक जैसा साउंड आ रहा है ना, सी बी, बी मतलब होता है मधुमक्खी और सी मतलब होता है देखना। फिर देखिए मे, मे का राइमिंग वर्ड हो जाएगा डे, मे और डे एक जैसा साउंड आ रहा है इसलिए ये राइमिंग वर्ड है, मे का राइमिंग वर्ड डे हो जाएगा, तो इसे नोट कर लीजिए।
तो इस तरीके से हमारा इंग्लिश भी कंप्लीट हुआ। पार्ट टू में मैं मैथ का और साइंस का अपलोड कर दूंगा। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। बेल आइकन प्रेस करने से क्या होगा कि जब मैं पार्ट टू अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। क्लियर है? और बाकी जो भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा उसका सबका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इस चैनल पर मैं jcert का सारा सॉल्यूशन धीरे धीरे अपलोड कर रहा हूं ताकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें ताकि वे भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। तो इतना ही था video. Thank you for watching my video. Have a good day.